Munjya horror legend horror story है, वहाँ बुराई भी है, जहाँ रोशनी है वहाँ अंधेरा भी है। और आज मैं आपके लिए एक ऐसी खौफनाक पशु की कहानी लेकर आया हूँ जिसे देखकर आप भी चौंक उठेंगे। हाल ही में मैंने एक नई मूवी मंजिया का ट्रेलर देखा जिसे देखकर मैं बाद इम्प्रेस हो गया। पहले तो मुझे लगा कि कोई पिक्सल कैरेक्टर है, लेकिन जब मैं मुनिया के बारे में रिसर्च की तब मुझे पता चला केवल कितना भयानक है। ये कहानी अभिनव और अजय की है जो बचपन से ही बहुत अच्छे दोस्त हैं। दोनों महाराष्ट्र के रहने वाले थे और बचपन से इस शहर में पढ़े थे, पर आज का दिन कुछ अलग था। आज अभिनव का एटीन्थ बर्थडे था। जाने अभिनव के लिए कुछ स्पेशल सोच रखा था। वह अभिनव को रात 12 बजे से पहले ही एक बीच पर ले गया, पर 12 बजे बजाते ही जाने अभिनव को हैप्पी बर्थडे विश किया और अपने बैग से एक शराब की बोतल निकाली। अभिनव ये देखकर थोड़ा चौंक गया। आज से पहले उन दोनों ने कभी शराब को हाथ तक नहीं लगाया था। अजय ने अभिनव से कहा कि यह उसके बर्थडे सेलिब्रेशन का ही एक हिस्सा है। अभिनव अभी अपनी लाइफ में एक नया एक्सपीरियंस लेना चाहता था, इसलिए उसने जय के बाद जस्ट जमा ले। वह दोनों समुद्र के किनारे काफ़ी देर तक बैठकर शराब पी रहे। कुछ देर बाद जय को जोर से टॉयलेट आया। वो उठकर एक पेड़ के पास टॉयलेट करने चला गया, लेकिन नशे में धुंध जान ये देखा ही नहीं कि ये कोई आम पेड़ नहीं बल्कि एक पीपल का पेड़ था। टॉयलेट करते हुए अचानक से जाकर सर पर एक पत्थर पड़ा। जाने ऊपर की तरफ सर उठा कर देखा तो उसे वहां कोई नहीं दिखा। इतने में अभिनव भी उसे पेड़ के पास आ गया। उसके हाथ में एक खाली बोतल थी। उसने मजाक में उसे बोतल को जय के पास फेंक तो बोतल उसे पीपल के पेड़ पर जा लगी। उसे बोतल के टुकड़े टुकड़े हो गए। उसे बोतल के पेड़ पर लगता ही कुछ अजीब सी आवाज आई, जैसे कोई जानवर गुस्से में गुजारा हो। एक मिनट के लिए अभिनव और जय दोनों ही शांत हो गए, लेकिन कुछ ही पहले बात आवाज आने बंद हो गई। इतने में जय ने नीचे पड़े टुकड़े में से एक टुकड़ा उठाया और उसे पेड़ के ताने पर कांच के टुकड़े से अपने और अभिनव के नाम के फर्स्ट लेटर लिख दिए। आज जाने पेड़ पर उसे कांच को खरीदते हुए कहा, अभिनव ये दिन हमें हमेशा याद रहेगा। उसके इतना बोलते ही ऐसे करते ही पेड़ की डालियां जोर जोर से हिलने लगी और कुछ ही सेकंड्स में एक बड़ी सी टहनी जाकर सिर पर आज गिरी और जाए वहीं बेहोश हो गया। ये देखकर अभिनव का नशा मानो एक सेकंड में चोर हो गया। अभिनव जल्दी से जय के पास गया और उसे होश में लाने की कोशिश करता रहा। तभी अभिनव को अपने पीछे से एक आवाज आई, मानव पेड़ से कुछ नीचे गिर रहा हो। अभिनव ने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा, उसके ठीक पीछे एक काली सी परछाई थी जिसकी दो पहेली आंखें अंधेरे में चमक रही थी। अभिनव को अपनी नजरों पर विश्वास नहीं हो रहा था। अभिनव को लगा जो भी उसके पीछे है वह कोई ना कोई supernatural क्रिएचर है। वह जैसे ही उसे दूर जाने के लिए भाग, उसे जीव ने उसे पर हमला कर दिया। उसके बड़े बड़े नाखून अभिनव के पेट में घुस गए, लेकिन चेष्टा हुआ अभिनव और जीव के पकड़ से जैसे तैसे छोटा और वहां से दूर भाग गया। दूर जाकर अभिनव ने देखा कि वह जीव एक काली परछाई में बदल गया है और बेहोश पड़े जाकर मुंह के अंदर घुस गया और तभी अचानक जाए अपने बेहोशी से वोट खड़ा हुआ। अभी तक दूर से उसका नाम बार बार पुकार रहा था, पर जय मानो सुन होकर एक ही जहां जगह पर बस वहां एक पुतले की तरह खड़ा हुआ था। उसकी दोनों आंखें नीली पड़ चुके थे। तभी अचानक से जय जमीन की तरफ झुका और उसने वहां पर पड़े टूटे हुए कांच का एक टुकड़ा उठा लिया और अपनी शर्ट फाड़ कर अपनी छाती पर इस कांच के टुकड़े से ए और जे लिखने लगा। ये सब देखकर अभिनव के रोग काट चुके थे। सुबह के करीब पाँच बच्चों के थे और समुद्र से अब सूरज उगता देख रहा था। जय के ऊपर जैसे ही सूरज की रोशनी गई, जय अचानक से होश में आ गया। ऐसा लग रहा था जैसे उसे अपने साथ हुई कोई बात याद नहीं थी। वह अपने सीने पर बने गांव को देखकर बहुत ज्यादा घबरा गया था। उसके बाद वह दोनों चुपचाप अपने घर चले गए। फिर शाम होते ही जय की तबीयत फिर से खराब होने लगी। जय अपने बिस्तर पर लेटे तो गया, पर उसे बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। उसके दिमाग से उसे जीव की शक्ल निकल ही नहीं रही थी। तभी जय को अपने कमरे से किसी के गुरु रहने की आवाज़ आने लगी। आवाज़ ठीक वैसे ही थी जय शिव से कल उसे पेड़ के पास से आ रही थी, जो इतना घबरा गया कि उसने डर के मारे अपनी आंखें बंद कर ली और चादर को अपने मुंह पर चढ़ा लिया। कुछ ही पलों बार वह आवाज़ आनी बंद हो गई और कमरे में एक सन्नाटा हो गया। अजय का डर थोड़ा काम हुआ। उसने अपने मुंह पर से चादर हटा ली, लेकिन जैसे ही उसे चादर को हटा कर जाने अपने आंख की खोली तो उसकी दिल की धड़कनें लगभग रुक ही गई थी। उसके कमरे की छत पर वही जीव बैठा था। इस बार उसका खौफनाक चेहरा साफ साफ दिख रहा था। वह जीव एक भयानक राक्षस की तरह दिख रहा था। उसकी चमड़ी बिल्कुल पेड़ के ताने जैसी थी और उसका चेहरा बिल्कुल एक छोटे बच्चे जैसा दिख रहा था। इससे पहले कि जय को छुपा हुआ था उसे भयानक जीव ने जय पर अटैक कर दिया। उधर अभिनव बहुत घबराया हुआ था। जब उसके पापा ने उसके घबराने की वजह पूछी तो उसने अपने पापा को पूरा किस्सा बताया कि उनके साथ उसे रात क्या हुआ था। अभिनव के पापा शहर के जाने माने पंडित थे, लेकिन अभिनव की बात सुनकर उनका दिल दहल उठा। उन्हें समझ आ गया कि उनके बेटे अभिनव और उसके दोस्त जय के ऊपर मरल मंजिया का साया आ चुका है। उन्होंने बताया कि मुनिया एक ऐसा और है जो एक बार पीछे पड़ जाए तो वीडियो तक पीछा नहीं छोड़ना। जब कोई बच्चा अपने मुंडन के 10 से 14 दिन के बीच किसी वजह से मर जाता है तो उसकी आत्मा मंजिया बन जाती है। मंजिया एक गुस्से से भरे बच्चों की तरह होता है और पीपल के पेड़ और पीपल के पेड़ पर और पीपल के पेड़ पर रहता है और अगर कोई उसे पीपल के पेड़ से छेड़खानी करे तो वह उसे इंसान के पीछे पड़ जाता है। उन्होंने अभिनव और जय को उस पीपल के पेड़ के पास ले जाने का डिसीजन लिया। रात को रात को अभिनव और उसके पापा जय के घर जाने का डिसीजन लेते हैं, पर वहां उन्हें जो दिखा उसे बात पर उन्हें भी यकीन नहीं हुआ। जय की अपने बिस्तर पर ही मौत हो चुकी थी। उसके चेहरे पर ऐसा एक्सप्रेशन था जैसे मरने से पहले उसने अपनी मौत को करीब से देखा हो। अभिनव के पिता ये देखकर चिंता में आ गए। वह अभिनव को लेकर फौरन उसे पीपल के पेड़ के पास पहुंचे और अभिनव के पिता ने उसे पीपल के पेड़ के सामने एक छोटी सी पूजा करके उस मुंजिया से हाथ जोड़कर माफी मांगी। वह कई घंटे तक पूजा करते रहे और उसे मंजिया से माफी मांगते रहे। जैसे ही सूर्य उदय हुआ वह दोनों अपने घर आ गए। उसे दिन के बाद अभिनव को कभी वह मंजिया नहीं दिखा, लेकिन अभिनव ने अपने सबसे करीबी दोस्त को खो दिया था और तब से लेकर आज तक अभिनव शराब को हाथ भी नहीं लगता और रात में पीपल के पेड़ के पास से कभी नहीं गुजरता। दोस्तों, मंजिया बहुत ही खतरनाक है और मंजिया की ऐसी दिल दहला देने वाली कहानी लेकर आ रहा है Maddox film movie production house, जिसने स्त्री भेड़िया जैसी फिल्म भी बनाए हैं। एक यंग लड़का बिट्टू जब अपने गांव जाता है तब उसे अपनी फैमिली के एक सीक्रेट के बारे में पता चलता है और तब उसका सामना होता है पतले से भरे एक मनिया से होता है। क्या बिट्टू मंजिया से अपने प्यार या अपने आप को बचा पाएगा? क्या वह अपनी क्या फैमिली को उसे भयानक मंजिया से प्रोटेक्ट कर पाएगा? जानने के लिए देखिए मंजिया 7 जून को थिएटर में रिलीज हो रही है, जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और अगर आप भी मेरे तरह मुंडिया मूवी को देखने के लिए एक्साइटेड है तो इस मुंडिया मूवी को देखना मत भूलना।